हकीम साहब का ये कहना कि तुम मेरी दवाइयाँ मत खरीदो, तो मैं अपने gharelu nuskhe बता रहा हूँ, उसको इस्तेमाल करो तो उससे भी आराम मिलेगा और लोगों को मिलता है। मैंने कई लोगों को देखा है कहते हुए।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे खास प्रोग्राम में। मैं हूं आपके साथ शैलजा त्यागी। दर्शकों, आज भी SehatAurZindagi की टीम पहुंची है अपने खास दर्शक के यहाँ, तो बिना देरी के कार्यक्रम के यहाँ पे शुरुआत करेंगे और मिलकर उनका स्वागत करेंगे। स्वागत है मैम आपका।
नमस्कार,
मैम आपका नाम क्या है, आप कितने साल की हैं,
मैं मीना जैन मेरा नाम है और मेरी उम्र 70 साल की है।
कहाँ रहती हैं आप?
मैं लॉरेंस रोड में रहती हूँ।
जी, आपके घर में कौन कौन है,
मेरे हस्बैंड, मैं और मेरा बेटा।
वो क्या क्या करते हैं?
मेरे हस्बैंड भी सर्विस करते हैं और मेरा बेटा जो है वो जॉब करता है गुड़गांव में।
जी, तो आपका सुबह से लेकर रात तक का मैम क्या शेड्यूल रहता है, क्या करती हैं आप सुबह से लेकर रात तक? घर का पूरा काम आप क्या खुद ही करती हैं?
हाँ, वैसे खाना वाना सब बनाती हूँ और सफाई के लिए तो मेड रखी हुई है और कपड़े वगैरह मैं खुद ही धोती हूँ सब अपने आप ही वॉशिंग मशीन में।
हम्म।
और सुबह उठ के योगा करती हूँ, थोड़ा बहुत प्राणायाम किया और इसके बाद जो है फिर अपना चाय वगैरह पी, घर का खाना वाना बनाया, डस्टिंग करी, ये सब रूटीन वर्क करती हूँ।
हम्म। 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 जी मैम, आपको क्या कुछ बीमारियां थी?
मेरे को एक्चुअली शुरू शुरू में ब्लड प्रेशर है और एंजाइना की प्रॉब्लम थी, और एंजाइना की मुझे इतनी दिक्कत नहीं है, बस थोड़ा ब्लड प्रेशर है, मैं उसकी गोली खाती हूँ एक।
हम्म। जी।
और हो गए मेरे को 20-25 साल जिसमें मेरे को एक दो बार गिरने से घुटने में दर्द शुरू हुआ। उस समय तो केयर नहीं करी। इसके बाद फिर धीरे धीरे वो दर्द बढ़ता गया, बढ़ता गया, बढ़ता गया। तो ये है कि पेन किलर खा लेती थी, बाम वाम मल लेती थी, उससे टाइम पास हो रहा था।
जी जी।
बहुत टाइम के बाद हकीम साहब को टीवी पे देखा तो ये नहीं समझ में आता था कि दवाई कहाँ से लूँ।
हम्म।
और वैसे जो लोगों ने बताया कि आप हल्दी खा लो, ये सब खा लो, वो सब मैंने खा के देखा, पर मुझे कोई ख़ास फ़र्क नहीं आया।
हम्म।
और डॉक्टर साहब की दवाई लेने से, हकीम साहब की दवाई लेने से मुझे ये समझ में आने लगा कि तब मेरे को अब पेन में काफ़ी आराम है।
कितने सालों से आप हकीम साहब से जुड़ी हुई हैं?
मेरे को हो गए कम से कम 5-6 साल हो गए।
5-6 साल हो गए हैं।
हाँ,
और ये बीमारी आपको कितने सालों से है?
ये तो हो गए 25 साल हो गए इस बात को।
पहले और आज में आप कितना फ़र्क देखती हैं जब आप नुस्खे अब अपना रही हैं, दवाइयाँ हकीम साहब की खा रही हैं?
नहीं, अब तो बहुत फ़र्क है। पहले तो रात को सोते हुए भी कराती रहती थी, काम नहीं होता था और
हम्म।
इरिटेशन होती थी, कोई काम कहता था गुस्सा आ जाता था।
जी जी।
अब ये है कि ऐसी कोई दिक्कत नहीं होती, अब घर का काम मैं आराम से कर लेती हूँ। कोरोना की वजह से अब घूमने नहीं जाते, पहले हम कॉम्प्लेक्स में घूमने भी जाते थे। योगा तो मैं रेगुलर कर रही हूँ, और एक सिर्फ पेन किलर के अलावा मैंने कभी कुछ नहीं खाया।
हम्म। जी।
हाँ, अब मैं हकीम साहब की दवाई खाती हूँ, उसी से मेरे को आराम है।
तो एलोपैथिक दवाई नहीं होता।
अब मुझे वो दर्द नहीं होता बिल्कुल भी, जैसे पहले 24 घंटे महसूस होता था ना, वो वाली बात नहीं है।
हम्म हम्म।
हाँ, जैसे एक्सर्शन कर लूँ, बाज़ार चली जाऊँ, क्योंकि चलने की आदत नहीं है ज़्यादा, तो बाज़ार चली जाऊँ, उसमें थोड़ा सा फिर मेरे को लगती है दर्द, तो फिर मैं 2 की जगह तीसरा कैप्सूल भी खाती हूँ, फिर मेरे को उससे रिलीफ हो जाता है।
हम्म हम्म। हम्म रिलीफ हो जाता है आपको।
हाँ, उससे रिलीफ हो जाता है।
और आपके घर में कोई और दवाइयों का इस्तेमाल कर रहा है जो हकीम साहब बताते हैं?
मैंने 2-3 लोगों को बताया तो है, अब इस्तेमाल कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं नहीं मुझे पता। बाकी बीच में मेरी सिस्टर बीमार थी, उसको कमर में चोट लगी थी, तो उसको मैंने डॉक्टर साहब से रोहतक रोड से पूछ के दवाई दिलवाई और उसको काफ़ी आराम आ गया। उसने 8-9 महीने दवाई खाई, बाकी ठीक है। मेरे हस्बैंड ने भी खाई है कमर दर्द की दवाई,
जी। तो आपकी जो बहन है उनकी कितनी उम्र है?
वो मेरे से 2-3 साल बड़ी है।
जी जी। तो अभी आराम उनको लगता है?
हाँ, उन्हें अब वो पहली वाली बात नहीं है, बहुत आराम है, अपने आप चल लेती है, खाना अपना अपने आप बना रही है, बाकी कामों के लिए मेड रखी हुई है उसने।
हम्म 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 हम्म। हकीम साहब का कोई नुस्खा आप बनाती हैं? यूनानी मेडिसिन का इस्तेमाल तो आप कर ही रही हैं, कोई नुस्खा आपने खुद बनाया है?
नहीं, हकीम साहब का नुस्खा तो मैंने अपने लिए तो नहीं बनाया, बाकी ये जो उन्होंने पीछे सिया गोंद वाला बताया था वो मैंने बताया, वो मैं रेगुलर खा भी रही हूँ।
जी।
और सिया गोंद मैंने उन्हीं के यहाँ से मंगवाई थी।
हकीम साहब एक बात बोलते हैं वीना जी कि असली नकली में पहचान करनी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मार्केट में भी वो चीज़ें मिलती हैं जो हकीम साहब बताते हैं। तो आप मार्केट में कभी गई हों तो आपको किसी ने कुछ और रेट बताए हों, कभी आपको ऐसा लगा कि नकली चीज़ें ये लोग बेच रहे हैं, हमें असली जगह से ही ख़रीदनी चाहिए?
नहीं, बिल्कुल ठीक बात कह रहे हो आप, क्योंकि जो सिया गोंद के साथ डॉक्टर साहब हकीम साहब ने इतनी सारी दवाइयाँ बताई थी ना, तो मैं मार्केट में गई थी और मैंने वहाँ से वो सब सामान लिया जो उसमें डलना था। और सिया गोंद मैंने उसको मना किया था कि नहीं देना, क्योंकि सिया गोंद मैं वहाँ से लेके आई थी रोहतक रोड से। तो उसके बाद उसने क्या किया, सिया गोंद भी मुझे दी और उसके रेट में फ़र्क था, तो मैंने उसको वो वापस कर दी।
जी।
मैंने कहा मुझे ये नहीं चाहिए, मुझे तो वहीं से चाहिए। बीच में मैंने सिरका भी मंगवाया इसका जैतून का, तो वो भी मेरे को मैंने किसी दुकान से पहले पूछा, फिर रेट में काफ़ी डिफरेंस था, पर मुझे विश्वास नहीं हुआ। मैंने कहा नहीं, रेट नहीं देखना, मैं हकीम साहब का ही मंगवाती हूँ सिरका, जिससे कि चीज़ सही मिलनी चाहिए, क्योंकि बीमारी को ठीक करना है।
हकीम साहब से जुड़ के आप कितना संतुष्ट खुद को महसूस करती हैं?
नहीं, संतुष्ट तो बहुत हूँ और मिलने की भी बहुत इच्छा थी, इसमें कोई शक नहीं।
जी।
और बहुत सालों से दवाई तो मैंने बहुत बाद में शुरू करी है, बहुत सालों से मैं मतलब दवाई लेना चाहती थी, पर मुझे दवाई का पता ही नहीं चलता था। मैं केमिस्ट के यहाँ कभी मैं अपने हस्बैंड को कहती थी, कभी खुद जाती थी कि भाई ये दवाई, तो वो कहते नहीं ये दवाई यहाँ नहीं मिल रही। किसी ने ये नहीं बताया कि ये दवाई कहाँ मिलेगी। तब मैंने एक बार अपने बेटे को बोला कि बेटा ये दवाई पता कर कहाँ मिलती है, ये दवाई, मुझे दवाई मंगवानी है। तब उसने उसमें देखा था कंप्यूटर पे, तब उसको पता चला। तो उसने रोहतक रोड से दवाई मेरे लिए मंगवाने लगा। तो मैंने बोला कि नहीं, मेरे को जाके दिखाना है, तब मैं दवाई खरीदूँगी। तो फिर वो मुझे रोहतक रोड लेके गया, हकीम साहब से मिले, उन्होंने दवाई मेरे को भेज दी, मैं वो दवाई रेगुलर खा रही हूँ।
जी। हकीम साहब से आप टीवी के ज़रिए तो जुड़ी ही, और कैसे आप उनके और नुस्खे देखती हैं कभी अगर आप भूल जाती हैं या लिख नहीं पाती हैं?
नहीं, मुझे अच्छा लगता है।
जी।
और जैसे कोई अगर मेरे साथ कोई प्रॉब्लम आती है तो सबसे पहले मैं खोल के यूट्यूब पे उनका नुस्खा देखती हूँ। बाकी अगर उनका प्रोग्राम आ रहा हो, कभी टीवी चल रहा हो, बीच में चैनल चेंज किया और अगर हकीम साहब नज़र आ गए तो सब काम छोड़ के फिर मैं हकीम साहब को देखना शुरू कर।
जी जी। तो हकीम साहब के लिए कोई मैसेज आप देना चाहेंगी?
भाई भगवान उनको बहुत अच्छी उम्र दे, सेहत दे, जिससे कि वो लोगों का भला करे।
जी। आपको जो दर्शक देख रहे हैं, आपको जो सुन रहे हैं, उनको कोई मैसेज?
हाँ बिल्कुल, विश्वास करके चलो। और हकीम साहब का ये कहना कि तुम मेरी दवाइयाँ मत खरीदो, तो मैं अपने gharelu nuskhe बता रहा हूँ, उसको इस्तेमाल करो तो उससे भी आराम मिलेगा और लोगों को मिलता है। मैंने कई लोगों को देखा है कहते हुए हमें आराम मिला, हमें आराम मिला। तो उनका वो बात भी बिल्कुल ठीक है।
बिल्कुल।
उनको अपनी दवाइयों का कोई लालच नहीं है। वो कहते हैं कि आप घर के नुस्खे इस्तेमाल करिए।
बहुत बहुत शुक्रिया वीना जी, हमारे साथ जुड़ने के लिए, अपने घर हमें बुलाने के लिए, अपना वक्त हमें देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थी हमारे साथ वीना जैन जी, जिन्होंने बताया कि वो कैसे खुद को फिट रखती हैं, कैसे वो हकीम साहब के नुस्खे अपनाती हैं, कौन-कौन से नुस्खे अपना के अब वो खुद को बेहतर महसूस करती हैं। तो दर्शकों, आज के लिए कार्यक्रम में बस इतना ही। एक बार फिर से आपकी मुलाकात करवाएंगे SehatAurZindagi के एक और फैमिली मेंबर के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।